हेलो फ्रेंड्स, op_electronics में आपका स्वागत है दोस्तों। कैसे हो दोस्तों? आशा को तो बहुत अच्छे होंगे और अच्छे रहोगे। तो आप लोग देख सकते हैं मैं एक होम सर्विसिंग के लिए गया था एक crt tv के लिए। तो आप देखिए यहाँ पे इस टीवी का प्रॉब्लम क्या है। ये टीवी है चाइना टीवी है, लेकिन ये जो सेवनटीन इंच का टीवी है, तो इसका प्रॉब्लम आप देख सकते हैं बहुत अच्छे से। आप अगर आप फर्स्ट टाइम प्रॉब्लम देखिए, उसके बाद आपके सामने रिपेयरिंग होगा। तो फ्रेंड्स आप बहुत अच्छे से प्रॉब्लम देखिए, इसमें देखिए ब्लैक पिक्चर होके हैं, डीम पिक्चर जैसे हैं, यानी पिक्चर सही से नहीं आ रहा है और पिक्चर कांप रहा है। आप देखिए ऊपर से नीचे तक यानी वर्टिकल कांप रहा है पिक्चर। तो चलिए मैं इसको रिपेयरिंग करता हूँ, उससे पहले मैं इसको खोल लेता हूँ। तो आप लोग गाइड्स प्लीज़ कमेंट कीजिएगा और वीडियो को तो लाइक कीजिए ज़रूर, क्योंकि आपको अगर अच्छा लगे वीडियो तो लाइक कीजिए और कमेंट करना, क्योंकि आ, मैं मेरे चैनल पे खास करके मैं crt tv का वीडियो डालता हूँ, लेकिन क्या होता है कभी-कभी मैं अलग सर्किट का अलग इलेक्ट्रॉनिक सामान का वीडियो डाल देता हूँ। तो आप लोग कमेंट कीजिएगा कि आप लोगों को अच्छा लगता है या फिर नहीं वो वीडियो देखने में, और आपको कौन सी टॉपिक के ऊपर इंटरेस्टिंग है, यानी crt tv के ऊपर वीडियो देखने में अच्छा लगता है या फिर अलग यानी अलग इलेक्ट्रॉनिक सामान के ऊपर। तो प्लीज़ आप लोग कमेंट कीजिएगा। तो चलिए मैं इसको दिखा रहा हूँ। तो देखिए इसका जो crt tv का प्रॉब्लम तो अनेक है, यानी प्रॉब्लम बहुत सारे हैं, लेकिन इसका सॉल्यूशन एक है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे इसका जो कैप है, कैप जल रहा है, ठीक है। तो आप अच्छा से देखिए इसका जो कैप है फायरिंग हो रहा है, यानी कैप इसका डैम्प हो चुके हैं, इसके लिए कैप जल रहा है इसका। तो तो गाइड्स ऐसा क्यों होता है, क्यों हो रहा है? आगे जो देख रहे हैं आप कि आगे ब्लैक स्क्रीन हो गए हैं, पिक्चर डीम पिक्चर, और क्या हो रहा है, और पिक्चर कांप रहा है वर्टिकल होके। तो इसमें ऐसी हो रहा है कि इसमें जो कैप है, एक कैप जल रहा है अंदर में और जो फोकस है वो अच्छे से नहीं मिल रहा है, इसलिए मैं ये जो कैप है इसको चेंज कर रहा हूँ। आप देखिए, तो आप इस वीडियो से देख पाएंगे कि कैसे आप सही तरीके से कैप तो चेंज करना आता है आप लोगों को, मेरे को मालूम है, लेकिन आप लोग देख लीजिए फिर भी, क्योंकि हर किसी का हर एक नॉलेज होता है। तो मेरा नॉलेज जो है मैं आपको शेयर कर रहा हूँ वीडियो के थ्रू। तो आप देखिए कैसे आप बहुत आसानी से कैप चेंज कर सकते हैं। फर्स्ट टाइम आपको नोच प्लस देके आपको इसको खींचना पड़ेगा, तो ये चलाएगा अंदर बाहर। उसके बाद ये जो पिन है इसको कट कर लेना है, क्योंकि अलग से फिर से मैं लगाऊंगा इसमें। तो कट करने के बाद इसको जब मैं बाहर खींचूंगा तो ये बहुत आसानी से आ जाएगा। तो देखिए कैप का हालात कैसे आए, कैप पूरी तरह डैम्प हो चुके हैं और जल चुके हैं। तो देखिए मैं यहाँ पे एक न्यू कैप डालूंगा। उससे पहले गाइड्स आप लोगों को बोल देता हूँ कि जो कैप का यानी एस टी का जो वायर है, इस वायर को आप कोई भी क्लीन ऑयल से क्लियर कर लीजिए, यानी क्लीन कर लीजिए।
क्योंकि ये जो वायर है ये भी डैम्प हो जाते हैं। तो देखिए ऐसे आप कैप लगा सकते हैं। तो न्यू कैप को मैं डाल दिया इसमें, और देखिए कैप को बस आपको ऐसे पकड़ना है और पकड़ने के बाद जो प्लस है उस प्लस से आपको पुश करके बाहर की तरफ खींचना पड़ेगा। तो देखिए कितनी आसानी से आ गया है। उसके बाद आपको थोड़ा सा यहाँ पे कट करना पड़ेगा, यानी जो अंदर में जो इसका वायर है इसको लेना पड़ेगा। तो देखिए जो वायर है इसको मैं छीड़ा हूँ, उसके बाद जो अंदर में इसका वायर है और उसके बाद जो पिन इसमें देना पड़ेगा एस टी के कैप में, उसको मैं ऐसे दे रहा हूँ। आप लोग देखिए, आप लोग को बहुत आसानी होगा, मेरे जो टॉपिक है बहुत अच्छा लगेगा। तो फर्स्ट टाइम तो आप इसको पेस्ट लगा लीजिए और इसके बाद इसको भी सोल्डर कीजिए और उसका जो पिन है उसको भी थोड़ा सा सोल्डर कीजिए, तो बहुत सॉलिड जो जॉइनिंग हो इसका बहुत सॉलिड होगा। तो देख सकते हो गाइड्स, मैं जैसे कर रहा हूँ बस आपको ऐसे ही करना है। बाकी तो आपका जो हर एक इंसान का अलग अलग उसका नॉलेज होता है, हर एक टेक्निक होते हैं, तो आप लोग इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन मेरा जो टेक्निक है मैं इसको शेयर कर रहा हूँ आपके पास। आप देखिए, अगर आपको अच्छा लगे तो आप इस जो टेक्निक यानी ट्रिक है इसको आप इस्तेमाल कीजिए। तो मेरा जो वायरिंग यानी सोल्डर था वो कंप्लीट हो चुके हैं। उसके बाद देखिए मैं इसको इसके अंदर कर दिया इसका वायर को। आप क्या करेंगे, एस टी का जो कैप है इस कैप को आपको पुश करके बाहर की तरफ आना पड़ेगा। ओके, तो देखिए मैं बाहर की तरफ इसको ला रहा हूँ। उसके बाद जो यहाँ पे पिन है वो बहुत आसानी से अंदर चल जाएगा। और उसके बाद देखिए आप कितना सॉलिडली कनेक्ट हो चुके हैं ये जो कैप है। उसके बाद आपको बोल देते हैं, एक बात आपको ध्यान में रखना पड़ेगा कि जहाँ पे कैप बैठता है यानी जो पिक्चर ट्यूब है उसमें, यहाँ पे आप देखिए आपको कभी-कभी हर टेक्नीशियन, कुछ कुछ टेक्नीशियन क्या करते हैं, कैप लगा के बस वहाँ पे बैठा देता है, लेकिन ऐसा करना गलत है क्योंकि दो दिन या फिर दस दिन या फिर एक महीना तक ठीक चलेगा, उसके बाद भी ये जो कैप का प्रॉब्लम है डैम्पिंग का, जलने का, ये प्रॉब्लम फिर से आ जाएगा। तो क्या करना पड़ेगा आपको, जहाँ पे कैप बैठता है वहाँ पे देखिए आप कितने गंदगी है, कितने डैम्प हो चुके हैं, तो आप क्लीन ऑयल से इसको बहुत अच्छा से क्लीन कीजिए। और उसके ऊपर जो रेड बॉर्डर का आप देख रहे हैं रबर जो कलर किया गया है उसको भी उठा दीजिए आप कुछ से, मतलब इसको थोड़ा सा क्लीन ऑयल दीजिए, उसके बाद इसको उठाना पड़ेगा। कोई भी यानी ब्लेड से आप उठा सकते हैं इसको, थोड़ा थोड़ा आपको इसको घिसकना पड़ेगा, उसके बाद देखिए उठ जाएगा। तो देखिए उठ रहा है। ओके, तो आप ऐसे ही कीजिए। फर्स्ट टाइम आप क्लीन ऑयल से इसको थोड़ा सा भिगा लीजिए, उसके बाद इसको क्लीन कर लीजिए ब्लेड से। आप थोड़ा सा इसको कलर जो है इसको उठा दीजिए, क्योंकि गाइड्स क्या होता है इसमें अगर जलने के कारण क्या हुआ है, इसका जो कलर है ये भी डैम्प हो चुके हैं, तो इसको पूरा उठा देना है। आप जितना आपके हो सके आपसे उतना आप क्लीन कर लीजिए इसको। तो देखिए कितने अच्छे से क्लीन हो रहा है। और उसके बाद जो अंदर में आपको जो अंदर में आपको काम करना पड़ेगा, तो अंदर में आप देखिए एक छेद दिख रहा है आपको, वहाँ पे जो एसटी का पिन बैठता है तो वहाँ पे आपको क्लीन कर लेना है। यानी वहाँ पे भी डैम्पिंग होता है, इसलिए फायर जो होता है फायर मारता है, फायर मार के आपका कैप फिर से ख़राब हो सकता है, इसलिए जो वहाँ पे छेद है उसको भी क्लीन कीजिए। तो देखिए मैं क्लीन कर लिया, अब देखिए कितने अच्छा से पूरा क्लीन हो चुके हैं, यहाँ पे कोई डैम्प नहीं है। अब जो eht cap बैठेगा यहाँ पे बहुत दिन तक लास्टिंग करेगा। तो आप देख सकते हैं मैं इसको कनेक्ट कर दिया और अब इस सेट पे लाइन दूंगा और आपको दिखा रहा हूँ कि क्या होता है, अब इसका स्पार्किंग कैसा हो रहा है। तो देखिए मैं सेट पे लाइन दे दिया और स्पार्किंग भी नहीं है। तो चलिए मैं आपको पिक्चर दिखा रहा हूँ इसका।
तो देखिए कोई भी स्पार्क नहीं हो रहा है। मैं लाइन दे दिया साइड पे और देखिए आपको फ्रंट की तरफ ले चलते हैं। तो देखिए गाइड्स पिक्चर कितना अच्छा आ रहा है। तो देख लिए आप कि कितना जो प्रॉब्लम था वो बहुत प्रॉब्लम था, लेकिन सॉल्यूशन जो था एक ही था। तो चलिए देखते रहे ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो, मिलता है अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय, जय हिंद दोस्तों।